नमस्कार मैं जीशान जाविद आप देख रहे हैं न्यूस नेट्वर्प तुडे रीवा के बिच्छिया महले से दिल को दर्णा देने वाला मामला आया सामुदू अपनी सहेली को बुलाकर नजदीकी रिस्तिदार भाई से दुश्कर्म की वार्दात को दिया अंजाम महिला थाने में भूई शिकायत के बाद दोनों आरूपी गरफतार उनसे फिलाद पूश्का जाए सहेली को बुलाकर रिस्तेदार भाई से दुशकर्म की घटना को दिलवाया अन्जाम बिचिया महले का मामला महिला थाने में शिकायत के बाद दोनों आरोपी गरपतार रिवा में सहेली को बुलाकर नजदेकी रिस्तेदार भाई से कराया दुशकर्म दोनों आरोपी महिला पुलिस ने पकड़ लिये हैं रीवा के बिच्या मोहले का है मामला रीवा में एक बार फिर से दुषकर्म की घटना सामने आई है जहाँ अपनी ही सहेली को अपने घर में बुलाकर अपने नजदी की रिस्तेदार भाई से दुशकर्म की घटना को अन्जाम दिल्वाने में मदद की एक बहन है यूपती की शिकायत पर बहन और रिस्तेदार भाई को महिला थाने की पुरिस ने ग्रफतार कर लिया है फिलहाल उनसे उच्टाज जारी है रिवा शहर में एक बार फिर से इस तरीके की वारदार सामने आई है जहां आपसी रिस्ते तार तार हो गए एक किसोरी को दुशकर्म का शिकार बनाया गया है मिली जानकारी के अंसार उक्त मामले में एक लड़की भी सामिल थी जिसके सहयोग से आरोपी लंबे समय से किसोरी के साथ दुशकर्म की घटना को अंजाम दे रहा था पीड़ता की शिकायद पर महिला ने दुशकर्म और पासको एक की धारा के तहर जान से मारने की धंकी देने का मामला भी दर्ज कर दिया है महिला पुलिस ने आरोपी को खिरासत में देकर कुछ से पूछता थी प्रारम कर दी हैं फिला दोनों आरोपी महिला पुलिस की खिरासत में बिचिया थाना चेतर की रहने वाली एक लड़की को जहांसे में देकर साकेत परिवार की एक लड़की ने आरूपी नजदी की रिस्तेजार भाई से दुश्कर्म करवाया था पीर्टा की शिकायत पर आरूपी और सहेली के खिलाब मामला दर्ज किया गया है आपको बता दें इस समय लगतार दोस्तों के द्वारा ही धोखा देकर दुश्कर्म की घटनाओं को अंज़ाम देने के काफी मामले देखने में नज़र आए इस मामले में भी हम ऐसा कर सकते हैं बहन की एक लड़की के साथ तोस्ती उसके घर में आना जा रादा भाई ने बहन की मदद से दुश्कर्म की घटना को दिया अंज़ाम वीवा एस्पी नवरीद भसीन ने पत्रकारों को जानकारी देते हुए बताया दोनों आरोपियों को महिला थाना पुलिस ने गरपतार करने में काम्याबी पाई या हमारे पास शिकायत आई थी बिच्छिया के रहने वाले साकेत परिवार का मामला था शिकायत में कहा गया था दो लड़कियां जो आपस में दोस्त थी उन्हें के नजदी की रिस्तेदार भाई ने बहन की सहमत से पहन की मदद से सहेली के साथ दुषकर्म की घटना को अन्जाम दिया ये काफी दिनों से चल रहा था साथ ही जब सूत्र बताते हैं कि जब लड़की ने साधी करने की बात की तो उसको जान से मारने की धमकी भी दी थी पुलिस ने कई मामलों में पासको एक्ट सही कई मामलाओं में इन दोनों के खिलाब अपरात पंजीबत किया है फिलहाल पुलिस जादा कुछ बोलने की इस्थित में नहीं है पुलिस का साथ तोर से कहना है अभी हम पूछनाच कर रहे हैं जो भी ताजा अपडेट आएंगे वो हम आप तक शेयर करेंगे पूरे मामले को लेकर हमने रीवा के पुलिस कप्तान नवनीद भसीन से बात की आईए आपको सुनाते हैं पूरे मामले को लेकर पुलिस कप्तान का क्या कुछ कहना था आप भी सुनिये अपिश्या थाना शेक्र में एक बच्ची ने आके जब घटना करम बताया था महिला थाना ने अतपरता से पर कारवाई की और ना सिर्फ मुख्ष आरूपी को अरेस्ट किया है अपिटू उस बच्ची ने बताया था कि जिस रड़की ने रहोग किया इस गटना करम में उस कि पूस्ताच महिला थाना वर्वरी इन से बास्चित कर रहे है जो डेल अभी तक शाम तक आएगी है वो आप कॉंप्लेट करें ताज़ा तरीन खबरों के लिए न्यूज नेटवर्क तुड़े से जुड़े रहे है चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाई और देखते रहे है न्यूज नेटवर्क तुड़े